चलो अब हम देखते हैं G G italic bold writing में कैसे लिखे। देखो हमारा जो रेगुलर वर्क है फोल्ड करने का पेज, ये फोल्ड कर देंगे तो हम ये थ्री, ये जो थ्री वर्टिकल फोल्डिंग लाइन है ये क्लियर दिखाई देंगे। देखो अब जी को कैसे लिखे, पहले हम देखते हैं सिंगल जी, सिंगल जी को कैसे लिखे। देखो जैसे हमने ए लिखा वैसे ही पेन इस कॉर्नर पर रखेंगे, कोने में, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन के कोने में रखेंगे, ये ए लिखेंगे। ये हमने ए लिखा, नीचे नीचे क्रॉस आएँगे और यहाँ रुक जाएँगे, इन दोनों हॉरिजॉन्टल लाइन के सेंटर में रुकेंगे, इसके नीचे भी नहीं आएँगे, इसके ऊपर भी नहीं, यहाँ रुक रुक जाएँगे, फिर इस लाइन को लेकर इस कोने में डालेंगे, ये हुआ जी। देखो फिर ज़रा केयरफुली देखना, ये ए लिखा हमने, ए लिखकर नीचे क्रॉस आएँगे, यहाँ रुक जाएँगे, फिर इसे इस कोने में डालेंगे। देखो ये हमने ए लिखा, ए लिखकर नीचे आएँगे और ये जो इसका जो साइज़ है इस सर्कल का, उतना ही सर्कल, उतना ही साइज़ नीचे के सर्कल, सर्कल का होना चाहिए। देखो इस सर्कल का भी सेम होना चाहिए तो जी सही दिखाई देगा, वरना कैसा होगा, ऊपर का सर्कल बड़ा होगा, नीचे का सर्कल बारीक हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो दोनों सर्कल सेम होना चाहिए। देखो ये ए लिखा, नीचे क्रॉस आएँगे ऐसे, ये दोनों सर्कल सेम होना चाहिए। ये हुआ जी। अब हमने जी को सिंगल लिखा, अब चलो हम देखते हैं जी को वर्ड में दूसरे अल्फ़ाबेट के साथ कैसे लिखे। अब ऐसे ही प्रैक्टिस हमें करना है। ये फोल्डिंग लाइन से नीचे आएँगे, फोल्डिंग लाइन, फोल्डिंग लाइन दिखाई दे रही है, इसके साथ नीचे आएँगे। देखो A B C D E F G, A B C D E, ये टच होगा ना, ये एफ टच होगा, नो प्रॉब्लम, टच होने दो, हम प्रैक्टिस कर रहे हैं, नो प्रॉब्लम। एफ ई जी, वरना स्टूडेंट्स क्या करते हैं, टच हो रहा है इसलिए इसको हटा के इधर से लेते हैं, रॉन्ग हो जाता, टच होने दो, नो प्रॉब्लम, ओके। चलो ये A B C D E, ये टच हो रहा है, देखो टच हुआ तो नो प्रॉब्लम। एफ G, A B C D E F G. देखो A B C D E F G. देखो कितना अच्छा लग रहा है, कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। अब प्रैक्टिस के लिए ये हमें हैबिट हो जाए, इसलिए कम से कम कम से कम ये थ्री लाइंस लिखना कंपलसरी है। ये फोल्ड फोल्ड की भी लाइन ये ऐसे ऊपर से नीचे तक आएँगे, वैसे ये फोल्ड की भी लाइन सेकेंड लाइन भी ऐसे लिखेंगे, ऐसे जी तक, A up to G, A up to G यहाँ पर भी लिखेंगे, ये ऊपर से नीचे तक लिखेंगे। फिर ये फोल्ड की भी थर्ड लाइन यहाँ यहाँ पर भी ए अप टू जी लिखेंगे, ए से लेकर जी तक ऐसे वन लाइन लिखेंगे, ये थ्री लाइन्स लिखेंगे। और एच के लिए नेक्स्ट क्लिप देखो।